अबी तक आपने मेरे चैनल को सब्स्ट्राइब नहीं किया तो तुरंती सब्स्ट्राइब कीजे और साथ में और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दिजे ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचे दोस्तों रेनो ने अपनी मोस्ट पॉपलर मिड साइज ट्रॉस ओबर रेनो कैप्चर को भूती वेतरीन अपडेट और डिजाइन के साथ लॉंच कर दिया है रसिया में और बहुती जल्दी इसका फेसलिप्ट अपतार लॉंच होने वाली है इंडिया में जहां तक इसकी एक जिरो लाग एक शोरूम प्राइस दिल्ली रेनो कैप्चर को इंडिया में नॉंबर 2017 में लॉंच किया गया था लेकिन ओबर प्राइस की वज़़ा से ज्यादा चल नहीं पाई अब भॉती भेतरीन डिजाइन और कम कीमत में लॉंच होने वाली है इंडिया में जहां तक रेनो कैप्चर का सीधा-सीधा मुकाबला होने वाली है निसान किक्स किया सेल्टस एंड हुंडे क्रेटा से जले दोस्तों बात करते हैं इसके डेजाइन और डाइनमिस की तो फ्रेंट प्रूफाइल में देखने पे ये करेंट वेरेंट की तरह ही लगता है दोस्तों इसक हेट लैम यूनिट के अगर हम बात करें तो आटमेटिक फंक्शन के शाथ इसमें दिया गया है टियोल एलेडी प्रूजिक्टर हेट लैम और फ्रंट ग्रिल रीडिजाइन में क्रोम गानिस में दिया गया है पीच में बड़ा सा लोगो रेनो का और फाग लैम यूनिट मे सी सेफट लेडी डे टाइम रनिंग लाइट पहले जैसे आपको मिलने वाले हैं और इसके अलवा जिया गया है सिल्वर कलर के स्किट प्रूफाइल को काफी एंहांस कर देते हैं चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके साइट प्रूफाइल में बहुती बेजिन 17 इंच के जि साइज रहने वाला है 250-60R17 इसके अलवा साइट प्रूफाइल में आपको मिलने वाले हैं बहुती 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 बेजिन डियोल टोन में ORBM with LED turn indicator के साथ which will be electrically adjustable and foldable और चारो तरफ आपको body cladding दिया गया है दोस्तों डोर हैंडल आपको body color में मिलने वाले हैं और window line पू और जहां तक इसके dimensions की बात करें तो दोस्तों यहां पर आपको बोई भी changes आपको देखने को नहीं मिलेगा dimensions में जो कि रहने वाला है पहले जैसे ही length 4329 mm width 1813 mm height 1626 mm wheelbase 2673 mm ground clearance रहने वाली है दोस्तों 210 mm जो कि इस segment में सबसे ज़्यादा है दोस्तों और वहीं हम बात करते हैं boot space की तो रहने वाला है दोस्तों 392 liters चले दोस्तों बात करते हैं इसके rear profile की तो आपको यहां पे बहुती भेतिन और re-design में मिलने वाले है LED tail lamp जो कि night के समय में काफी सांदार लगने वाले है इसके अलावा इसके top में मिलने वाले है rear integrated spoiler with high mounted stop lamp defogger and rear twiper के साथ और सबसे उपर दिया गया है antenna और tailgate के बीचो बीच रेनो का logo उसके नीचे chrome garnish में capture यानि के APTUR रशिया में इसे pronounce करते है के और इंडिया में इसे CAPTUR capture और उसके नीचे number plate की जगा और tailgate के left side दिया गया है रेनो की wedging right side दिया गया है all wheel drive की wedging और dual tone में बैठरीन डिजाइन में दिया गया है rear bumper reverse parking sensors के साथ दोनों तरब दिया गया है reflectors front की तरही rear में भी आपको silver color के skid plate मिल जाते है जो कि इसके rear profile को enhance कर देते हैं look wise चले दोस्तों बात करते हैं इसके interior की तो यहाँ पे आपको बहुत ही भेतरीन और premium interior मिलने वाले है दोस्तों steering wheel के अगर हम बात करें तो इसमें three spoke tiltable, telescopic, leather wrapped, sporty steering wheel मिलने वाले है जिसके left side, audio mounted control and right side मिलने वाले है cruise control की सुभीदा instrument cluster के अगर हम बात करें तो current variant की तरह ही digital instrument cluster मिलने वाले है जैसे कि आप यहाँ पे देख पार यो और center console में मिलने वाले है re-design में new 8 inch का touch screen infotainment system जो कि support करने वाला है apple car play, android auto, bluetooth connectivity, navigation, radio FM, aux and usb को और dashboard और center console में आपको blue inserts मिलने वाले है जो कि इसके interior look को काफी हद तक enhance कर देते हैं और इसके साथ साथ इसमें मिलने वाले है दोस्तों आपको new design में की जैसे कि आप यहाँ पे देख पारे हो center console में मिलने वाले है arm rest और इसके नीचे cold storage भी आपको मिलने वाले है दोस्तों वहीं हम cabin comfort की बात करें, driver seats की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलने वाले है leather upholstery बहुती premium design में और height adjustable driver seat six way adjustable मिलने वाले है और सभी seats पे आपको height adjustable headrest मिलने वाले है दोस्तों जहां तक cabin comfort की बात करें rear passengers के लिए अच्छी कासी wheelbase और height के वज़़ से यहाँ पे leg room और headroom की कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाले है दोस्तों और center में आपको यहाँ पे मिलने वाले है दोस्तों arm rest with two cup holder के साथ rear passengers के लिए और इसके साथ ही इसमें आपको मिलने वाले है दोस्तों dual zone climate control इसके rear seat 60-40 split भी हो जाते हैं जिससे boot space को increase किया जा सकता है चले दोस्तों बात करते हैं इसके engine की तो इसमें आपको मिलने वाले है BS6 compliant 1.3 liter 4 cylinder टॉबो चास पेट्रोल इंजन power specification के अगर हम बात करें तो 154 BSP की power and 254 Nm का peak torque generate करने वाला है दोस्तों वही हम बात करते हैं इसके second engine की तो इसमें मिलने वाले है BS6 compliant 1.5 liter 4 cylinder H4 के petrol engine power specification के अगर हम बात करें तो 105 BSP की power 5600 RPM पे and 142 Nm का peak torque generate करता है 4000 RPM पे transmission के अगर हम बात करें तो इसमें 5 speed manual and CBT gearbox का option आपको मिलने वाला है दोस्तों चले दोस्तों बात करते हैं safety features की तो इसमें आपको reno driver की तरह ही top in variant में 4 airbag and lower variant में dual airbag मिलने वाले है इसके लावा इसमें मिलने वाले हैं दोस्तों ABS with EBD with brake assist electronic stability program with hill hold assistance traction control reverse parking sensors 360 degree camera seatbelt reminder driver side and co-passenger side keyless entry push start stop button isopic child seat anchorage height adjustable driver seat belt engine immobilizer front impact beam side impact beam anti-theft device speed alert system जैसे safety features मिलने वाले हैं दोस्तों जहां तक off-roading capabilities की बात करें तो इसमें आपको all wheel drive का option मिल जाता है top in variant में और 210 high ground clearance की बज़र से इसे आप किसी भी और कैसी भी condition road पे चला सकते हो यह थी दोस्तों latest update facelift reno capture के बारे में information आपको कैसे लगी नीचे comment section में जरूर बताएगा दोस्तों और एक like तो बनता है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते एक नए वीडियो पे तब तक के लिए thank you धन्यवाद जैहिंद आज के लिए